हाय दोस्तों, welcome to my YouTube channel और मेरा नाम है शौकीन। दोस्तों, लास्ट क्लास में हमने परचेज की एंट्री को डिटेल में सीखा, समझा और उसका ट्रीटमेंट हमें आ गया। अगर आपका कोई क्वेश्चन है लास्ट क्लास से रिलेटेड तो आप Comment Box में मुझे डाल सकते हैं। आज का टॉपिक जो है, हम आज बात करेंगे कि SALES ENTRY को आप बुक्स ऑफ अकाउंट में कैसे रिकॉर्ड करते हैं। तो चलिए पहले उसको समझ लेते हैं और फिर मैं आपको बाकी टैली में रिकॉर्ड करना सिखाऊंगा। तो देखिए दोस्तों, आज हम बात करने वाले हैं SALES ENTRY से रिलेटेड। तो मैं यहाँ टॉपिक का नाम लिख देता हूँ सबसे पहले, सेल एंट्री या एंट्रीज कर सकते हैं आप, सेल एंट्रीज। अब देखिए, मैंने आपको लास्ट क्लास में जो ब्रीफ किया था, मैंने आपको ट्रेडिंग कंपनी के बारे में बताया था, एक मैन्युफैक्चरिंग कंपनी के बारे में बताया था, एक मैंने आपको सर्विस इंडस्ट्री के बारे में बताया था। तीन कंपनीज के टाइप की होती हैं, जैसे ट्रेडिंग, मैन्युफैक्चरिंग और सर्विस इंडस्ट्री। तो मैंने आपको इनके अकॉर्डिंग ट्रीटमेंट बताया था कि आपको परचेज की रिकॉर्डिंग कैसे करनी है। और सर्विस इंडस्ट्री में मैं बताया था कि बाइंग कॉस्ट तो होती नहीं, उसमें परचेज की एंट्री रिकॉर्ड नहीं होती। तो आज हम सेल्स के बारे में बात करना चाहते हैं कि सेल्स की रिकॉर्डिंग कैसे करते हैं। तो देखिए, ट्रेडिंग कंपनी और मैन्युफैक्चरिंग कंपनी में सेल्स की एंट्री को रिकॉर्ड करने का तरीका बिल्कुल सेम होता है, जैसे आप ट्रेडिंग में करेंगे वैसे ही मैन्युफैक्चरिंग में करेंगे। सर्विस इंडस्ट्री में थोड़ा सा अलग होता है, वो क्या होता है मैं आपको समझा देता हूँ। आज मैं आपको ट्रेडिंग और सर्विस दोनों ही बताऊंगा इस क्लास में। तो चलिए लाइव ले चलते हैं एक एक एग्जाम्पल के साथ और टैली पर करके देखते हैं। पहले सर्विस इंडस्ट्री को समझ लेते हैं, ठीक है। जैसे वी आर टी पी ए, मतलब द Professional Accountant हमारा नाम है टीपीए, ठीक है। हमारे पास बहुत सारे स्टूडेंट्स पढ़ते हैं, आ, मतलब जो हमसे ऑनलाइन और ऑफलाइन क्लासेस लेते हैं, जहां हम उनको अकाउंटिंग, टैक्सेशन वगैरह वगैरह सिखाते हैं। तो हम लोग इनसे मंथली फी वगैरह चार्ज करते हैं, ठीक है। हम इसको कह सकते हैं ट्यूशन फी काइंड ऑफ, ठीक है। साथ के साथ अभी देखिए, हम टीपीए जो है, हम लोगों ने एक अकाउंटिंग फर्म भी रन कर रखी है, accounting and taxation firm, fine, जहां हम लोगों को कंसल्टिंग भी देते हैं। जैसे लोगों के लिए हम उनके लिए टैक्सेशन, उनकी टैक्सेशन रिटर्न वगैरह फाइल करते हैं, उनकी accounting books of account maintain करते हैं वगैरह वगैरह हमारे काम से। यहाँ से हमें जो इनकम जनरेट होती है वो हमारी है प्रोफेशनल फी, फाइन। तो अब मैं एक एक एग्जांपल लेकर आपको समझाता हूँ दोनों ही केस में, ट्यूशन फी में और टैक्सेशन में। देखिए, ट्यूशन फी में क्या हो सकता है, वही जो हम टैक्स, हम ऐसा करते हैं प्रोफेशनल फी के बारे में समझ लेते हैं। प्रोफेशनल फी सपोज हमारी एक, मैंने बताया अकाउंटिंग फर्म है, हमने मिस्टर ए को एक बिल इशू करा, मिस्टर ए को, मिस्टर ए हैं, इन्होंने हमसे अपने बुक्स ऑफ अकाउंट ऑडिट कराए थे, हमने इनसे ऑडिट चार्ज लिए, प्रोफेशनल फी भी कह सकते हैं, professional fee, professional fee audit के लिए, मतलब फाइनेंशियल ईयर मैं ले लेता हूँ इक्कीस बाईस, ठीक है, जो कि हमने इनसे पचास हजार रुपये चार्ज करे। अब हम इनको बिल रेज करेंगे, वो कैसे करेंगे, देखिए इसको एक बार समझ लेते हैं बुक्स ऑफ अकाउंट में किस तरह से करते हैं सर्विस इंडस्ट्री के केस में। सिंपली मैंने परचेज वाउचर ओपन किया हुआ है, यहाँ से सबसे पहले इसका मैं मोड चेंज कर देता हूँ। यहाँ पर मैं गया चेंज मोड पर और इसको मैं यूज करूंगा अकाउंटिंग इनवॉइस पर। मैंने तीनों मोड के बारे में बताया था। देखिए सर्विस इंडस्ट्री में यही मोड प्रेफर करें अकाउंटिंग इनवॉइस, वो क्यों मैं आपको अभी समझाता हूँ। देखिए क्योंकि इसमें आइटम वगैरह तो आपकी कुछ होते ही नहीं है। यहाँ सबसे पहले हमने सपोज हम सॉरी सेल की मैं बात कर रहा था, तो सेल वाउचर ओपन कर लेता हूँ और यहाँ से चेंज मोड में जाकर अकाउंटिंग इनवॉइस वाउचर चूज कर लेता हूँ। सेल इनवॉइस नंबर वन आ गया डिफॉल्ट। अब यहाँ पर मैंने मिस्टर ए, मिस्टर ए हैं, इनका अकाउंट खोल लिया, ये मेरे Debtor ने, मैंने यहाँ से Debtor चूज किया और इसको अभी मैं यहाँ पर क्लोज कर देता हूँ। ठीक है, क्लोज करने के बाद अब देखिए यहाँ पर जो मैंने इनको सर्विसेज दी वो प्रोफेशनल फी है, तो मैं यहाँ लेजर बनाऊंगा ऑल्ट सी से प्रोफेशनल फी, फाइन। ये मेरी क्या है, डायरेक्ट इनकम है, क्योंकि मेरा बिजनेस ही यही है, मेरी इनकम डायरेक्ट है और मैं यहाँ से कंट्रोल ए कर दूंगा सिंपली। तो यहाँ पर देखिए मैंने एक डायलॉग बॉक्स आपको लास्ट भी सिखाया था डिस्क्रिप्शन में ओपन करने, फिर बता देता हूँ आपको सिंपली यहाँ से एफ ट्वेल्व करना है। एफ ट्वेल्व करेंगे और यहाँ पर देखिए आ रहा है ना provide additional description for ledger, इसको येस करना है। मैंने इसको येस किया हुआ है। येस करता हूँ तो ये ओपन हो जाता है, तो ये मैं यहाँ डाल देता हूँ audit, audit charge for financial year, for financial year इक्कीस बाईस, फाइन, सेव कर देता हूँ। कितने, पचास हजार रुपये हमने चार्ज किए। तो देखिए एंट्री करने का तरीका ये होता है और इसका इंपैक्ट पीएनएल पे कैसे पड़ता है मैं वो दिखा देता हूँ। मैं पीएनएल पर गया, यहाँ से मैंने खोला, देखिए यहाँ मेरी डायरेक्ट इनकम आ गई पचास हजार की, फाइन। अब एक एग्जांपल मैं लेता हूँ ट्रेडिंग कंपनी का, जो मैंने आपको लास्ट परचेज बताई थी, उसी से रिलेटेड है सेल। देखो आपने परचेज की एंट्री अगर कर ली तो सेल की एंट्री में कुछ नहीं है, क्योंकि परचेज के टाइम ही आपके मास्टर वगैरह क्रिएट होते हैं आइटम से रिलेटेड। अब सेल के केस में क्या करना है, सपोज मिस्टर ए को ही ले लेते हैं। मिस्टर ए हमारे पास आए, इन्होंने कहा मुझे आईफोन सेवन चाहिए।
मैंने कहा ले लो, आईफोन सेवन लेने आए। इन हमारी जो कॉस्ट थी लास्ट क्लास में मैंने बताया इक्कीस हजार का हमें पड़ रहा था ये, हमने कहा आपको मिलेगा ये तेईस हजार का, तेईस हजार की कॉस्ट है। मैं आपको दिखा देता हूँ, आपको अपना स्टॉक कैसे चेक करना है वो भी आप देख सकते हैं। ये गेटवे ऑफ टैली में मास्टर स्टॉक समरी पे आपको जाना है, यहाँ पर आपका स्टॉक आपको नजर आएगा। ऑल्ट एफ वन करेंगे, डिटेल में ऑल खुल जाएगा ये कि कितनी क्वांटिटी है वगैरह वगैरह। ये मेरी कॉस्ट है इक्कीस हजार का मुझे पड़ रहा है। परचेज की एंट्री में मैंने इसमें डिटेल एक्सप्लेनेशन दिया हुआ है, आप मेरी वीडियो वो जाकर देखें, आपको पूरी क्लियरिटी मिल जाएगी। अभी हम सेल की बात करें, सेल की केस में क्या होगा, देखिए सर्विस इंडस्ट्री में तो हम कोई गुड सेल करते ही नहीं है, तो वहाँ जस्ट हमें आ, मैंने जो भी एंट्री करना बताया इस तरह से करना होता है। यहाँ हमें पूरा स्टॉक वाइज चीज़ों को लेना होता है। अब देखिए मिस्टर ए को हमने फ़ोन सेल करा, तो इस केस में क्या होगा, मैं इसमें ले चलता हूँ आपको। आपको सिंपली यहाँ से बाहर आना है, गेटवे ऑफ टैली से आपको वाउचर में जाना है। वाउचर में जाने के बाद आप यहाँ देख रहे हैं चेंज मोड, सबसे पहले तो इसको चेंज मोड कर लीजिए और यहाँ से आइटम इनवॉइस पर इसको ओपन कर लीजिए। आइटम इनवॉइस पर ओपन करने के बाद देखिए यहाँ से पार्टी नेम चूज कीजिए मिस्टर ए, उसके बाद यहाँ से सेल लेजर, तो इसका सेल लेजर मैंने परचेज के केस में आपको बनाना सिखाया था, तो इसमें हम बनाएंगे ऑल्ट सी करेंगे, यहाँ मैं बनाऊंगा इसका लेजर एक आईफोन के नाम से, आईफोन सेल। इसको एक मिनट, यहाँ मैं बनाऊंगा आईफोन सेवन। ये उसकी हेडिंग गलत होगी, मैं एक बार चेंज कर देता हूँ अल्टर में जाकर, वो इसलिए वहां नजर नहीं आ रहा है। इसको ले लेंगे हम सेल वाउचर के अकाउंट के अंदर, क्योंकि परचेज में हम परचेज लेते हैं और सेल्स में सेल। मैं वापस से चलता हूँ वाउचर में, सेल वाउचर में चेंज मोड मैंने किया हुआ था। अब यहाँ से मैं ले लेता हूँ मिस्टर ए और यहाँ से मैं आईफोन सेल चूज कर लेता हूँ। ठीक है, ये क्यों करना है इस पे मैं अभी आपको और बता देता हूँ एक और बार। यहाँ से अब देखिए मैंने आईफोन चूज करा, जो भी आइटम मुझे सेल करना है, उसके बाद यहाँ से क्वांटिटी, एक क्वांटिटी और जो रेट था तेईस हजार। ठीक है, और मैं इसको कर देता हूँ सेव। ये हमारा फोन एक सेल हो गया, ठीक है ना। उसके बाद हम स्टॉक पर आते हैं वापस से, स्टॉक समरी पर। यहाँ देखिए अब हमें जो स्टॉक दिखाएगा दो दिखाएगा, राइट, क्योंकि एक हमने सेल कर दिया। एंटर्ड मारेंगे आप, यहाँ वापस जाएं, यहाँ पूरा डिटेल में खुल जाएगा। इसका प्रॉफिट देखना है तो आप प्रॉफिट भी देख सकते हैं। देखिए यहाँ पर शो प्रॉफिट एफ सेवन पर क्लिक कीजिए, तो देखिए यहाँ पर हमने दो हजार रुपये का प्रॉफिट कमाया, राइट, क्योंकि हमने जो खरीद थी इक्कीस हजार की थी, सेल करा तेईस हजार का, तो आठ परसेंट का हमें प्रॉफिट हुआ इस पर, सात आठ परसेंट का प्रॉफिट होता है इन लोगों को फोन वगैरह पर। फाइन, ये एंट्री आपको करनी आ गई। अब पीएनएल पर देखिए, आप पीएनएल पे जाके देखेंगे, देखिए सेल में आपको डिटेल में दिखाया है कि आईफोन सेल तेईस हजार का, आईफोन जो परचेज करे तिरसठ हजार के, आईफोन सेल हो गए तेईस हजार के, आईफोन का जो स्टॉक पड़ा है आपका ये पड़ा है, यहाँ आपका ग्रॉस प्रॉफिट वगैरह जो होना है वो आ गया। I believe cell की एंट्री किस तरह से पोस्ट करते हैं वो आपने सीख ली सर्विसेज की केस में भी और ट्रेडिंग की केस में भी। ट्रेडिंग और मैन्युफैक्चरिंग में दोनों सेम होता है। तो इससे पहले मैं वीडियो बनाया था मैंने परचेज के ऊपर, अभी जस्ट मैं आपको एक बेस बना रहा हूं आप लोगों का, उसके बाद मैं जीएसटी के साथ इसको कैसे रिकॉर्ड करेंगे, इसके लेजर बनाने का प्रॉपर वे, अभी आपको एक क्रक्स दे रहा हूं ताकि आपकी अंडरस्टैंडिंग अच्छे से हो जाए। और फिर जब मैं आगे बात करूंगा आप में, मैं आगे आपसे डिटेल्ड में हर एक चीज को एक्सप्लेनेशन दूंगा। फर्दर मैं ट्राई करूंगा आपको कि ओरिजिनल इनवॉइस के साथ आपको एंट्री कराऊं। तो बने रहिए हमारे साथ, मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए बाय बाय, टेक केयर।